हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं किसान पंजीकरण हेतु विषय के बारे में। अगर दोस्तों आपने भी गेहूं पंजीकरण के लिए रजिस्ट्रेशन करा रखा है तो दोस्तों इस साल वो आपको Renewal कराना अनिवार्य है। दोस्तों किस तरीके से आप गेहूं खरीद हेतु किसान पंजीकरण को Renewal करेंगे वो सारी चीज़ हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। दोस्तों अगर आप लोग हमारे Techical Ranjeet चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर प्रेस कर लें। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ कि गेहूँ खरीद हेतु किसान पंजीकरण कैसे करते हैं और उसको Renewal भी कैसे किया जाएगा। तो दोस्तों आपके सामने यहाँ पर विकल्प मिल जाता है। तो जैसे कि दोस्तों आपको यहाँ पर वन यहाँ पर लिखा हुआ है गेहूं खरीद हेतु किसान पंजीकरण। दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है या दोस्तों आप अपने मोबाइल से भी इसको तो दोस्तों आप अपने मोबाइल ऐप से भी इसको Renewal कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आज आपको डिस्प्ले पर दिखाऊंगा, लैपटॉप से या डेस्कटॉप पर आप कितने आसानी से करेंगे, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं मोबाइल ऐप के द्वारा भी बता दूंगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। आप जैसे दोस्तों यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा और आपके सामने यहाँ पर लिखा होगा step one, step two, step three, step four, step five और स्टेप सिक्स। दोस्तों सारे स्टेप हमें पार करने होते हैं और यहाँ पर फसल का नाम दे रखा है गेहूं और यहाँ पर वितरण वर्ष दे रखा है 2021 और 2022 के लिए रजिस्ट्रेशन होने वाला है। तो दोस्तों किसान पंजीकरण हेतु महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर दे रखी है, आप इसको बारीकी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं कि कौन से कॉलम में क्या चीज़ होने वाली है, सारी चीज़ों की जानकारी यहाँ पर आपको दी जाएगी। लेकिन दोस्तों मैं सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपका पहले से ही रजिस्ट्रेशन है गेहूँ में तो उसको Renewal कैसे करना है। तो दोस्तों आपको स्टेप टू पर चला जाना है। अगर पहले से ही आपका गेहूं पंजीकरण है या आपका धान पंजीकरण है तो भी वही Renewal होना है। तो दोस्तों स्टेप टू पर आप जैसे ही जाएंगे तो आपने जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पंजीकरण कराते हुए दिया था दोस्तों आपको वही यहाँ पर फिलअप कर देना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर एक कैंडिडेट का आपको लाइव प्रूफ करके आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने इनका मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल दिया है और यहाँ से दोस्तों हम कैप्चर कोड भी डाल देते हैं। दोस्तों मैंने कैप्चर कोड यहाँ पर डालने के बाद जैसे ही मैं आगे बढ़ने वाले ऑप्शन पर जाऊंगा तो इनका विवरण हमारे सामने खुल जाएगा। तो दोस्तों अब हमें Renewal के लिए क्या-क्या चीज़ यहाँ पर चेंजिंग करनी होंगी वो चीज़ मैं सारी चीज़ आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों जैसे कि इनका नाम यहाँ पर आ चुका है, काफ़ी सारी डिटेल यहाँ पर पहले से ही भरी हुई आ जाती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन और मिल जाता है, सुरक्षित करें एवं आगे बढ़ें या नया पंजीकरण करें। अगर दोस्तों आपको इसी में ही नया पंजीकरण करना है तो आपको नया पंजीकरण पर क्लिक कर देना होगा। लेकिन दोस्तों आपको इसी को सुधारते हुए आगे चलना है तो सुरक्षित करके आगे बढ़ने वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ पर इसको क्लिक कर देता हूँ।
तो जैसे दोस्तों मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो मैं दोस्तों स्टेप थ्री पर आ चुका हूँ। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक ऑप्शन यहाँ पर बढ़ा दिया गया है, गेहूं बेचने हेतु परिवार का एक नामांकित सदस्य का विवरण दें। अगर दोस्तों आपके, आपने जिसके नाम से रजिस्ट्रेशन कराया है, अगर वो गेहूं लेकर नहीं जा सकता है तो आप अपने हिसाब से अपने परिवार का किसी सदस्य का भी नाम दे सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और उसकी डिटेल यहाँ पर कुछ देनी होगी। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पर नहीं पर ही क्लिक कर देता हूँ। लेकिन दोस्तों अब मैं यहाँ पर आ जाता हूँ किसान की भूमि का विवरण। दोस्तों आपको यहाँ पर अपना जनपद क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं अपना जनपद चुन लेता हूँ। जैसे दोस्तों हमने जनपद चुना उसके बाद में ठीक आपको तहसील सेलेक्ट करनी होगी। तो दोस्तों आपने तहसील सेलेक्ट करने के बाद आपको पराग होगा। तो दोस्तों आपका पराग भी आपका डिस्ट्रिक्ट के माना, वो तहसील ही मानी जाती है, आपको तहसील कर देनी है और आपको यहाँ से अपना ग्राम सिलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों हम यहाँ पर अपना ग्राम सर्च कर लेते हैं। जैसे ही सर्च करते हैं तो दोस्तों आप उसी को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर इसको थोड़ा सा नीचे स्केल करते चलेंगे और आपका यहाँ पर ग्राम का नाम भी दिखाई दे जाएगा। तो दोस्तों इन कैंडिडेट का ग्राम का नाम मैं यहाँ पर सिलेक्ट करने वाला हूँ। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर गांव का सिलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पर वो इनका भूमि का विवरण देना होगा। दोस्तों यहाँ पर आप न्यू खाता संख्या से ही आप इसको काम कर सकेंगे। दोस्तों फ़र्द का नाम आपको फ़र्द जो है इनकी आपको न्यू निकालनी होंगी और उसी से आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पर इनका खाता संख्या डाल देता हूँ। जैसे दोस्तों खाता नंबर डालेंगे तो आपको भूमि का विवरण पर खोजने वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों आप जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने भूमि का विवरण यहाँ पर आता है। आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा और इस पर क्लिक कर देना होगा। दोस्तों आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पॉइंट सेवन पर भूमि का नाम चुनने के लिए आएगा, किसके नाम में ये ज़मीन है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर इनका नाम सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे दोस्तों मैंने यहाँ पर इनका नाम सिलेक्ट कर लिया है तो आपको लिखना यहाँ पर क्लिक करना होगा भूमि का विवरण जोड़ें। तो आप दोस्तों जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार की इनका जो रकबा होगा सारा यहाँ पर आ जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर अब देखना होगा कि इनके हिस्सेदार कितने हैं। इस खाते नंबर में अगर चार हैं तो आपको एक बटा चार करके निकाल कर भरना होगा और जितने में इन्होंने गेहूं का रखा है भूमि का आपको वही इस पर डालना होगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पर इनका डिटेल भर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इनका हिस्सा निकाल कर यहाँ पर फिलअप कर दिया है और दोस्तों आप यहाँ से बहुत ही आसानी से इसको भी भर पाएंगे। तो दोस्तों अब यहाँ पर सुरक्षित वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आप जैसे ही यहाँ पर सुरक्षित वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं दोस्तों तो आपके सामने ये आ जाता है मैसेज, किसान भूमि विवरण का सफलतापूर्वक सुरक्षित हो चुका है। तो आपको दोस्तों ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर दोस्तों इनका रजिस्ट्रेशन दोस्तों यहाँ पर हो चुका है।
तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इनका तिरासी क्विंटल का यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो चुका है Renewal. तो दोस्तों अब आपको किसान का विवरण भरना है, आप यहाँ पर भर देंगे। और दोस्तों आपका अगर खेत का नंबर एक ही है तो आपको भूमि खाता विवरण एक के अनुसार लिख देना है और आपका ये डिटेल्स यहाँ पर फुल अप होकर आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर पहले से ही इनका खाता नंबर यहाँ पर दिया हुआ है और ये आपको भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पर इसको कैप्सल कोड डालकर आपको संशोधित वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आप जैसे यहाँ पर संशोधन वाले क्लिक पर करेंगे तो किसान का विवरण सफलतापूर्वक संशोधित हो जाएगा और आपको यहाँ पर ओके कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर एक कच्चा प्रिंट यहाँ पर निकल चुका है, ये अपने कस्टमर को देकर उनसे चेक करा सकते हैं। चेक कराने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मैं दोस्तों यहाँ पर इनका मोबाइल नंबर जो है कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने के बाद दोस्तों आपको स्टेप फाइव पर पहुँच जाना है। दोस्तों आप जैसे ही स्टेप फाइव पर पहुँचेंगे तो आपको फिर दोबारा से यहाँ पर मोबाइल नंबर देना होगा और यहाँ पर कैप्चर कोड डाल देना है। दोस्तों इस स्टेप पर मैं बताऊंगा कि आपको फाइनल लॉक किस तरीके से लगाना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको घोषणा वाले की साइड में एक आपको एक ऑप्शन मिलता है राइट क्लिक करने का। आप दोस्तों जैसे ही राइट क्लिक करेंगे तो आपको लॉक करने वाले बटन पर क्लिक करना है। जब तक दोस्तों आप लॉक वाले बटन पर क्लिक नहीं करेंगे तो तब तक आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो आपकी तहसील स्तर पर आपके सेक्रेटरी के पास नहीं, लेखपाल के पास नहीं पहुंचेगा। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर लॉक कर देंगे तो उसके बाद आप इसको कोई सी भी चीज़ को संशोधन नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों इससे पहले आपको एक प्रिंट अपने कस्टमर को निकाल कर चेक कराइए। चेक कराने के बाद दोस्तों आपको जब लॉक करेंगे तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और जो इनका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यहाँ पर दिया गया है दोस्तों उसको यहाँ पर ओटीपी लेकर यहाँ पर वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों फिर ये आपको 24 से 48 घंटे में इस पर रिपोर्ट लगकर आ जाती है और जैसी दोस्तों रिपोर्ट लगकर आएगी तो यहाँ पर एनए की जगह सत्यापित और लंबित की जगह भी सत्यापित लिखा हुआ आ जाएगा। दोस्तों आशा करता हूँ कि हमारी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन पे भी ऑल पर प्रेस कर दें। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर जुड़े रहिए। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों सबसे लास्ट में आपको स्टेप फाइव मिलता है। आपकी जैसी तहसील से रिपोर्ट वेरीफाई हो जाती है तो आप यहाँ पर फाइनल पेमेंट निकाल कर उनको दे सकते हैं और वो बहुत आसानी से अपना गेहूँ बेच सकते हैं नज़दीक के अपनी शाखा पर।